Hello Dosto, इस वीडियो में हम एक ऐसा Sound Setup Complete करके देखने वाले हैं जिसे आप लाइव प्रोग्राम में भी इस्तेमाल कर सकोगे और डीजेस के प्रोग्राम में भी इस्तेमाल कर सकोगे। जैसे यार स्कूल में छोटी मोटी पार्टी हो गई या फिर होम पार्टी हो गई या फिर लाइव प्रोग्राम में छोटा मोटा भजन का कार्यक्रम हो गया, कीर्तन का कार्यक्रम हो गया, मतलब छोटे मोटे कार्यक्रमों में आप ऐसा सेटअप लगा सकते हो। काफी कमाल का और क्वालिटी वाला सेटअप होगा, सुनने वाले को इसका आवाज काफी पसंद आएगा। तो पूरे सेटअप की प्राइस क्या होगी, स्पीकर कौन से होंगे, एम्पलीफायर कौन सा होगा, मिक्सर कौन सा है, माइक्रोफोन कौन सा है, सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको मिलेगी। और इसके अलावा ये सेटअप परचेस करके आप किराए पर भी दे सकते हो। तो इसका किराया आपको एक दिन का आराम से 1000 से 2000 तक मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त दिलीप परमार, आप देख रहे हैं dj shakti। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले बात करें स्पीकर की, तो आहूजा की तरफ से है एस आर एक्स 440 मॉडल। डिस्प्ले पर आप देख सकते हो पूरा ये बॉक्स 400 what R M S power में आता है। टू वे वाला सिस्टम है, यानी कि अंदर स्पीकर लगे हैं 12 इंच के और साथ में जो है एच एफ भी दी गई है। अंदर जो स्पीकर लगे हैं उसके वॉइस कॉइल की बात करें तो 2 इंच की देखने को मिल जाती है। पूरा ये जो बॉक्स है उसके इंपिडेंस की बात करें तो 8 ओम्स का पूरा ये बॉक्स हो जाता है। तो अभी आपके मन में ये हो रहा होगा कि इसमें तो 2 स्पीकर है तो 8 ओम्स कैसे होगा? तो भैया इसमें जो एक स्पीकर है वो 16 ओम्स का है, नीचे का जो स्पीकर है वो भी 16 ओम्स का है, तो 16 और 16 यहाँ पर 8 ओम्स हो जाता है। उसके बाद फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करें तो 50 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज की है, यानी कि ये एक फुल रेंज सिस्टम है। आपको इसमें एच एफ, मिड और बेस तीनों एक समान जो है सुनने को मिल जाएगा। तो ये जो है यार काफी अच्छी बात यहाँ पर हो जाती है। उसके बाद एसपीएल यानी कि साउंड प्रेशर लेवल की बात करें तो 100 डीबी है और मैक्सिमम एसपीएल यानी कि मैक्सिमम साउंड प्रेशर लेवल की बात करें तो 126 डीबी है। तो भैया काफी अच्छा साउंड प्रेशर लेवल यहाँ पर दिया गया है। आवाज जो है काफी अच्छी तरीके से थ्रो करेगी, काफी अच्छी तरीके से जो है लंबी दूरी तक आवाज जाएगी। तो भैया ये जो पूरा एक बॉक्स स्पीकर है उसके अप्रोक्स प्राइस की बात करें तो 14,000 में हमें देखने को मिल जाएगा। तो हमें यहाँ पर चाहिए ऐसे दो बॉक्स, तो दो बॉक्स के हो जाएंगे 28,000 रुपये। उसके बाद बात करें इसमें एम्पलीफायर कौन सा लगाना है, तो भैया आहूजा की तरफ से है एस एस ए 5000 डीपी मॉडल। ये एक काफी पॉपुलर एम्पलीफायर है और एम्पलीफायर की क्वालिटी भी काफी अच्छी हमें देखने को मिल जाएगी और ये एम्पलीफायर काफी सारे लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर आप में से किसी के पास भी एम्पलीफायर है तो मुझे जो है कमेंट में जरूर बताइए। और ये एम्पलीफायर जो है 500 वाट का है और इसमें जो है एम पी थ्री प्लेयर भी देखने को मिल जाता है। तो जैसा कि यार मैंने बताया था।
आप जो है ये सेटअप को छोटी मोटी पार्टी में भी लगा सकते हैं, जैसे स्कूल हो गया या फिर होम में पार्टी हो गई। तो ये एम्पलीफायर जो है वो मीडिया प्लेयर वाला है, तो इसमें डायरेक्टली आप पेन ड्राइव चला सकते हैं, फिर मोबाइल से जो है ब्लूटूथ कनेक्ट करके भी गाने प्ले कर सकते हैं। तो ये जो है इसका एडवांस फीचर हो जाता है। बात करें एम्पलीफायर के प्राइस की, तो भैया इकतीस हजार के आसपास हमें मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो अभी बात करते हैं कनेक्शन कैसे करना है। तो ये जो हमारा एम्पलीफायर है वो 500 वोट का है और ये जो हमारा आहूजा का एस आर एक्स 440 जो बॉक्स है, ठीक है, वो एक बॉक्स 8 ओम्स का, दूसरा बॉक्स भी 8 ओम्स का। तो हमें क्या करना है, दोनों बॉक्स के जो रेड वायर है वो निकाल लेने हैं और दोनों बॉक्स के जो ब्लैक वायर है वो भी निकाल लेने हैं। अभी जो दो ब्लैक वायर है वो एम्पलीफायर में पीछे की साइड सी ओ एम यानी कि कॉमन में चले जाएंगे और दोनों बॉक्स के जो रेड वायर है वो एम्पलीफायर के पीछे की साइड जो कॉमन 4 यानी कि 4 ओम लिखा है उसमें आपको लगा देना है। काफी बढ़िया तरीके से जो है चल जाएगा और क्वालिटी के साथ आपको जो है आवाज सुनने को मिल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम स्पीकर में भी नहीं आएगी और एम्पलीफायर में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अभी बात करते हैं मिक्सर की, तो जैसे कि मैंने बताया था ये जो सेटअप है उसे आप जो है लाइव प्रोग्राम में भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे यार भजन हो गया, कीर्तन हो गया, तो उसमें हमें एक मिक्सर तो देना ही पड़ेगा। तो भैया आहूजा की तरफ से है A M X sixty five F X model. ये एक 6 चैनल का मिक्सर है, इसमें इनबिल्ट इको भी मिल जाता है, इसमें हेडफोन आउट भी मिल जाता है, तो ये भी जो है काफी अच्छी बात हो जाती है। तो ये मिक्सर यार काफी अच्छा है और इसमें क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगी। बाकी इसमें इको भी आ जाता है, तो आपको बाहर से इको लगाने की भी जरूरत नहीं है। तो ये मिक्सर की अप्रोक्स प्राइस में बताऊं तो 5000 के आसपास में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात करें माइक्रोफोन की, तो भैया जेटीएस की तरफ से है टी के छह सौ मॉडल। ऐसे मैंने यहाँ पर दो पीस ऐड किए हैं, तो आप जो है इसे सिंगर के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। ये एक अच्छी मतलब कम बजट में अच्छी क्वालिटी के माइक्रोफोन है, तो आप जो है सिंगर में दे सकते हो, काफी अच्छी क्वालिटी आपको सुनने को मिल जाएगी। एक पीस की अप्रोक्स प्राइस की बात करें तो अठारह सौ रुपए है, दो पीस के छत्तीस सौ रुपए हो जाएंगे। उसके बाद इंस्ट्रूमेंट में कौन से माइक्रोफोन देने हैं भैया, मैंने यहाँ पर बीटा 58 है जो डुप्लीकेट वाले आते हैं, ऐसे मैंने तीन पीस ऐड किए हैं। जैसे हारमोनियम हो गया, तबला हो गया, बेंजो हो गया, इसमें आप दे सकते हो। एक माइक्रोफोन पांच सौ रुपए में मिल जाएगा, तीन के यहाँ पर पंद्रह सौ रुपए हो जाएंगे। उसके बाद माइक्रोफोन के स्टैंड जो बड़े वाले आते हैं, तो ये भैया माइक्रोफोन के स्टैंड जो है वो क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करते हैं, मतलब माइक्रोफोन का जो स्टैंड है उसमें कौन सा मटेरियल इस्तेमाल किया गया, ठीक है। हेवी वाला भी आता है, सस्ता वाला भी आता है, तो मीडियम अगर हम गिने तो पंद्रह सौ रुपए में एक मिल जाएगा, दो स्टैंड के तीन हजार हो जाएंगे। फिर इसमें जो है सस्ता वाले भी आते हैं और महंगे वाले भी आते हैं।
उसके बाद माइक्रोफोन के स्टैंड जो छोटे वाले आते हैं, ऐसे मैंने तीन पीस ऐड किए हैं। ये अप्रोक्स आपको एक पीस जो है आठ सौ रुपए में मिल जाएगा, तीन स्टैंड के दो हजार चार सौ हो जाएंगे। तो ये जैसे कि मैंने बताया स्टैंड की क्वालिटी के ऊपर प्राइस डिपेंड करती है, ठीक है। इसमें जो है हैवी वाला भी आता है वो महंगा आएगा, इसमें जो है चीला चालू भी आता है वो सस्ता भी मिल जाएगा। तो उसके बाद स्पीकर के स्टैंड की बात करें तो हमने यहाँ पर दो स्पीकर के स्टैंड को ऐड किया है। तो यहाँ पर एक स्टैंड की प्राइस की बात करें तो दो हज़ार है, दो स्टैंड के चार हज़ार हो जाएंगे। फिर यार स्टैंड हेवी वाले लोगे तो महंगे भी आएंगे और चीला चालू लोगे तो सस्ते भी मिल जाएंगे। उसके बाद भैया Wire हो गया, Cable हो गया, माइक्रोफोन के Cable हो गए, इन सब के हम यहाँ पर अप्रोक्स जो है पांच हजार गिन लेते हैं। तो पांच हजार में यार ये सब कुछ हो जाएगा। तो अभी पूरे सेटअप की प्राइस आप डिस्प्ले पर देख ही रहे होगे। ये सारी प्राइस जो है अप्रोक्स प्राइस होती है, ऑनलाइन की प्राइस होती है, फिर सभी मार्केट में प्राइस में ऊपर नीचे होता रहता है। तो ये प्राइस से सिर्फ आपको एक अंदाजा आ सकता है।
तो दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। और ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारी dj shakti channel को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ।